Hi everyone, I hope you all are doing absolutely fine. Welcome back to a brand new video. Video नहीं बोलूँगा, एक रॉ एक्सपीरियंस बोलूँगा इसको आपके सक्षम भैया के साथ। तो आज है मेरा day three on this Chandrashila trek and आज हम छोड़ रहे हैं इस जगह को, जिस जगह का नाम है देवताल लेक। अभी सुबह के साढ़े छः बज रहे हैं, सिक्स फिफ्टी थ्री हो रहे हैं। मैं स्पेशली भाग कर अपने टीममेट्स को छोड़कर यहाँ पर आया because I wanted to get a video for all of you. आज ये वाला जो वीडियो होगा ये थोड़ा सा मेरा रियल लाइफ एक्सपीरियंस होगा जो आपको बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है in your college life by giving you a lot of clarity and perspective towards life कि आपको लाइफ को किस तरीके से देखना चाहिए। So what happened when I was coming to this trek, so what was happening कि मुझे सब लोग बोल रहे थे कि you will get answers Saksham, you will get answers, and मैं इस चीज़ के बारे में श्योर नहीं था कि मुझे आंसर्स कैसे मिलेंगे मेरे सवालों के, एंड या तो मेरे सवाल क्या-क्या थे। तो यहाँ पर जो देवताल लेक है, यहाँ पर एक प्रमे-, अ, परिक्रमा करनी होती है। तो when we were walking, तो सुमित यानी कि जिनके साथ मैं काम कर रहा हूँ, जो मुझे यहाँ पर लेकर आए हैं, जिन्होंने मेरा ट्रिप स्पॉन्सर किया हुआ है, he said just ask these three questions, what is my purpose, मैं यहाँ क्यों हूँ, and where I want to go. जब हम उस परिक्रमा की, अ, पर, अ, लेक की परिक्रमा कर रहे थे तो मेरे को नहीं पता था कि मुझे कैसे आंसर्स मिलेंगे, क्या क्या होगा। उस टाइम पे क्या किया मैंने, सिर्फ अपने आप को तीन चार पाँच छः बार ऐसी ऐसी चीज़ें बोली कि I want the universe to send me clear cut answers of these three questions right now, and मैंने वो क्वेश्चन बोले एंड मैं यही चीज़ें तीन चार पाँच छः सात बार बोलता गया। You won't even believe, जैसे जैसे मैं चल रहा था और ना मुझे मेरे आंसर्स वगैरह मिलते गए एंड वो क्वेश्चंस वगैरह के प्रॉपरली मुझे आंसर मिलते गए जो कि मैंने अपने नोट सेक्शन में यहाँ पर लिखे। सबसे पहला था कि मेरा पर्पस क्या है। तो मेरा पर्पस मैंने ये लिखा कि मेरा पर्पस ये है कि मैं लाखों collegestudents की मदद करूं ताकि वो अपना बेस्ट वर्जन बन सकें अपनी कॉलेज लाइफ में। मैंने दूसरा क्वेश्चन अपने आप से पूछा, वाई I am here, और उसका आंसर ये था कि मैं ये ढूंढ सकूं कि मैं ज़्यादा इमोशनली स्ट्रांग कैसे बन सकता हूं। और तीसरा क्वेश्चन ये था कि where I want to go, तो उसका आंसर ये था कि I want to gain more knowledge in all of the areas of my life, ताकि अगर मेरे को ज़्यादा नॉलेज होगी तो मैं ज़्यादा आपके साथ कंट्रीब्यूट कर पाऊँगा। इस ट्रैक में आने के बाद मुझे जब ये चीज़ पता चली कि जब हम साइलेंस में रहते हैं ना तो ऑटोमेटिकली हमें आंसर्स मिलने लग जाते हैं। प्रॉब्लम ये है कि अभी तक तुम सभी क्या कर रहे हो, तुम अपने दोस्तों के साथ रहते हो, अपने पेरेंट्स के साथ रहते हो, वो तुम्हें हर रोज़ वही बातें डिफरेंट डिफरेंट तरीके से बताते रहते हैं। तुम्हारे दिमाग में नई जगह आती ही नहीं है कि तुम नई चीज़ें सोच सको। नहीं, नई वाली चीज़ें नहीं आएंगी तो तुम ग्रो नहीं कर पाओगे। लेकिन जब मैं यहाँ पर अकेला था मुझे बहुत ज़्यादा टाइम मिला खुद के साथ अकेले बैठने में। एंड जब मैं अकेला बैठा हुआ था मेरे दिमाग में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस आ रहे थे कि मैं यहाँ पर क्यों हूँ, मैंने उन लोगों के साथ गलत क्यों किया, या फिर मेरे साथ किसी ने गलत क्यों किया, मैं आज तक उनको माफ़ क्यों नहीं कर पाया। बहुत सारी ऐसी चीज़ें मेरे दिमाग में आई। एंड जब वो क्वेश्चंस आए तो ऑटोमेटिकली उसके आंसर भी आने लगे। एक बहुत मिरेकल चीज़ हुई मेरे साथ जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ। कल इस परिक्रमा के बाद मैं अपने तीन आंसर्स वगैरह तो ढूंढ चुका था। एंड उसके बाद हमारा एक्सपीरियंस ये था कि हमें एक जगह पे जाना था कि जो कि बहुत ज़्यादा पीसफुल थी एंड हमें वहाँ पर 20 मिनट की मेडिटेशन करनी थी। जब हम उस जगह पे गए तो 20 मिनट के लिए जब हमें मेडिटेशन करनी थी तो वहाँ पर हमें थॉटलेसनेस लाना था अपने दिमाग में, कोई भी थॉट वगैरह नहीं लाना था। I was at feeling like this at that moment कि यार मैं क्या मांगूँ, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं अब क्या करूँ, क्योंकि मेरे को तीन क्वेश्चंस के आंसर्स मेरे मिल गए हैं। तो what I did, मैंने यूनिवर्स को बोला कि universe send me more directions of what should I do now. तो I was very confuse कि क्या होगा क्या नहीं होगा, चुप बैठा हुआ था, समझ नहीं आ रहा था। Then what I did, I simply took off my phone. हमारे आईफोन में एक नोट्स नाम का ऐप होता है जहाँ पर हम अपने नोट्स वगैरह बना सकते हैं। I didn't open that app from the last one and half years. मैंने उस ऐप में पता नहीं पिछले डेढ़ साल क्या क्या लिखा हुआ था, क्या क्या नहीं लिखा हुआ था। एंड I was like कि ठीक है, मुझे पता भी नहीं था। मैंने ऐसे ही वहाँ पर पहाड़ों में बैठ के उस ऐप को खोला and you won't even believe मेरे साथ क्या हुआ। मैंने अपने 2023 के जुलाई वाले वहाँ पर मुझे नोट्स मिले। वो नोट्स इसलिए मिले क्योंकि मेरे को जो कल मैंने अपने नोट्स मिले हुए थे वो इतने सारे नोट्स थे कि वो नीचे छुप गया था। जुलाई वाला वहाँ पर खोला एंड मैंने वहाँ पर लिखा हुआ था कि I will be getting twenty five thousand followers on my Instagram. मैंने एक और चीज़ लिखी हुई थी कि I will make my first twenty five thousand rupees. And मैंने ये दो चीज़ें कैसी होंगी वहाँ पर एक प्लान भी लिखा हुआ था कि मैं डेली ये पोस्ट करूँगा, ऐसे वगैरह करूँगा। एंड आज मेरे सेवेंटी टू थाउजेंड फॉलोअर्स हैं एंड पच्चीस हज़ार तो क्या मैंने डेढ़ दो लाख क्या पिछले उस एक साल में पाँच से छः लाख रुपए कमाए हैं। And it all happened because मुझे ऐसा लगता है कि शायद से मैंने थोड़ा सा बिलीफ रखा। अब ये वाला जो वीडियो है यार, यहाँ पर मैं आपको ये सब चीज़ें नहीं बताऊंगा कि आपको कैसे क्या-क्या करना है, कैसे क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी है। I will only tell you one thing कि यार no matter what is happening in your life, just have a positive belief towards life. जो भी चीज़ हो रही है उसको एक पॉजिटिव तरीके से देखने की कोशिश करो। जैसे कि मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, ये एक बहुत डीप पर्सपेक्टिव है लेकिन तुम्हें समझ आएगा। हमारी लाइफ में जो भी इवेंट हो रहा है, जो भी चीज़ हो रही है, वो सही है या फिर गलत है, वो अच्छी है या फिर बुरी है, वो एक गुड मेमोरी है या फिर बुरी मेमोरी है, ये हम डिसाइड करते हैं, हमारा सबकॉन्शियस माइंड डिसाइड करता है। एक इवेंट जो हो रहा होता है वो सिर्फ और सिर्फ एक नॉर्मल चीज़ होती है, उसको हमारा दिमाग बनाता है कि क्या ये मेरे लिए अच्छा है या फिर बुरा है। Let's take an example. किन्हीं बच्चों का ब्रेकअप होता है या फिर जब मैं उन्नीस साल का था मेरा ब्रेकअप हुआ था, उस मेमोरी, उस मेमोरी ने मेरे को चार साल तक हॉन्ट किया, ठीक है।
अब जब कल मैं सुमित सर से बात कर रहा था, जब मैं इस नेचर में भी रहा अकेला, तो मुझे इस चीज़ का रियलाइजेशन हुआ कि मैंने उस ब्रेकअप को इस नज़रिए से देखा कि यार ये मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा, मैं लाइफ में कभी भी खुश नहीं रहूँगा, इसलिए आज तक that has been a bad memory in my mind.
ನೋಡಿ, ಇದು ನಿಮ್ಮಂಥ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಅದೇ ಹೇಳಿದ್ನಲ್ಲ, ಹದಿನೆಂಟು ರೂಪಾಯಿ ಕಾಣಲ್ಲ. ಹಿಂಗೂ ಬರ್ತಿದೆ, ಆಮೇಲೆ ನೋಡಬೇಕು ನಾನು. ನನ್ನ ನೆನ್ನೆ ನೋಡಿದ್ನಲ್ಲ, ಇಲ್ಲ ಅದ್ರಲ್ಲಿ ನೀವೇ
लेकिन अगर उस चीज़ को मैं इस तरीके से देखता जैसे कि बाकी स-, थोड़े से लोग देखते हैं कि ये ब्रेकअप मुझे मदद करेगा और ज़्यादा इम्प्रूव करने में, लाइफ में और ज़्यादा इम्प्रूव करेगा मेरे को, तो वो एक अच्छी मेमोरी हो गई।
ಮರೆಯೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಬರೋವೆಲ್ಲ
तो इट्स ऑल अबाउट दैट। तुम एक सुमित सर के साथ जब मैं बात कर रहा था तो उन्होंने बुक का रेफरेंस दिया, feeling is the secret.
ಇದು ಕ್ಲಿಯರ್ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲಿ ಹೆವಿ
It was like कि मैं चाहूँ, अगर अभी मैं चाहूँ तो मैं तुम्हें इमेजिन करवा के अभी तुम्हें रुल-, रुला सकता हूँ, अगर मैं तुम्हारी आंखें बंद करवा के तुम्हें तुम्हारा सबसे बैड मोमेंट याद करवाऊँ लाइफ का, एंड अभी अगर मैं तुम्हें हंसा दूँ या फिर डांस करवा दूँ या फिर थैंक यू बुलवा दूँ यूनिवर्स के लिए, तो तुम उसी मोमेंट में अच्छा फील करने लग जाओगे।
ಬ್ರೋ, ಈ ಶೀಲಾ ನಿಮಗೆ ಅಂದ್ರೆ
द पॉइंट इज़, आज तुम्हारी लाइफ में जो भी गलतियां हैं, जो भी कमियां हैं, जो भी कोई इंसान तुम्हें दुख दे रहा है, कोई भी इंसान से तुम्हें एक्सपेक्टेशंस हैं, कुछ भी बुरी चीज़ तुम्हारी लाइफ में हो रही है, उसका सोल रीज़न तुम ही हो। Because you are the creator and you are the own destroyer of your life. तुम्हारी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स है उसका रीज़न भी तुम हो, और अगर तुम उसे ठीक नहीं कर रहे हो तो उसका भी रीज़न तुम हो। हमें ऐसा लगता है कि कोई और इंसान हमें हर्ट करता है, लेकिन एक बड़े पर्सपेक्टिव में जाकर जब तुम्हें बहुत ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है, जब तुम अकेले रहते हो, तब तुम्हें पता चलता है कि यार इन द एंड कोई भी हमें हर्ट कर ही नहीं सकता है। It was my expectation that hurted me. मैं इस वीडियो को बहुत ज़्यादा रॉ रखना चाहता था because I wanted to share my experience with all of you. आने वाले वीडियोज़ में मैं शायद से अगर डे फोर पे रिकॉर्ड कर पाया अपनी जर्नी तो मैं आपके साथ वो भी करूँगा। Thank you so much for listening to me यार right now. I don't know इस वीडियो से आपकी लाइफ में क्या चेंज आएगा, बट आई फील अगर थोड़ा सा भी आए तो मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊंगा, क्योंकि जो मुझे तेईस में सीखने को मिल रहा है आपको वो मैं अट्ठारह, उन्नीस, सोलह में सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में। Thank you so much for being me on this journey. I guess हमारे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हो चुके, हो चुके हैं। Thank you so much. I am really grateful for all of you. I am really grateful for all of your support. Thank you so much.